हेलो, हाय, नमस्कार। शुरू करते हैं आज का सेशन अपना। आज हमारी जो VOCAB CLASS 154 और VOCAB जो हमारी बुक है VOCAB mantra, उसके 21 डे हम कंप्लीट कर चुके हैं और आज हमारा जो है डे 22 स्टार्ट होने जा रहा है और उसमें से हम अपने सौ डेढ़ सौ वर्ड्स को डिस्कस करेंगे एज यूजुअल। और आप बड़ी मेहनत और ईमानदारी के साथ सेशन को अटेंड करेंगे। हर एक वर्ड को सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना बेहतरीन तरीके से। अगर पढ़ना लिखना दूसरी बार में हो तो कोई दिक्कत नहीं, पर पहले इस वक्त जब उन्हें एक्सप्लेन किया जा रहा है तो बहुत अच्छे तरीके से उनको समझ लेना बहुत ज़रूरी है। जो भी शब्द है उससे हम एक वाक्य ज़रूर बनाएंगे ताकि उस वाक्य, उस शब्द का इमोशन या उस शब्द का जो बैकग्राउंड है, जो प्रिटेक्स्ट है, वो आपको समझ में आने लगे कि किस बैकग्राउंड में जाके वो वाक्य बोलता है या वो शब्द बोलता है। तो हम स्टार्ट करते हैं बिना आ, किसी देरी के। और जो सबसे इंपॉर्टेंट सेशन अब जो हमने ऐड किया है इसमें वो टेस्टिंग है आपकी। तो टेस्ट में the most important vocabulary मैं अभी ले रहा हूं जो कि अभी एग्जाम, करंट EXAMS में पूछी जाने वाली है। डेफिनेटली बहुत ज़्यादा संभावना है कि जब हम टेस्ट ले रहे हैं तो टेस्ट में सारे के सारे शब्द वो लिए जा रहे हैं जो रिकरेंट हैं, जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, जो एग्जामिनर के सबसे ऊंची लिस्ट में होते हैं कि अगर उसको क्वेश्चन बनाना है एग्जाम के स्तर का तो उन्हीं शब्दों से क्वेश्चन बनाता है। तो लास्ट में जो टेस्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं बिना ज़्यादा समय लिए हुए। VOCAB class 154, VOCAB mantra day 22, let's start it. शुरू करते हैं। पहला वर्ड हमारे पास है वैलिड।
Valid.
अब हमारे पास, हमें तो पता है कि वैलिड क्या होता है, ये तो बहुत कॉमन शब्द है कि भाई वैलिड और इनवैलिड होता है कि भाई ये नंबर प्लेट अब आजकल वैलिड नहीं है, ये इनवैलिड हो गई। जैसे कि भाई जो हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट गाड़ियों की है वो अब वही वैलिड है, बाकी और कोई वैलिड नहीं है। वैलिड मतलब जो यहाँ पे लिखा भी हुआ है लीगली एक्सेप्टेबल। बोलो Valid का मतलब है जिसे कानूनी रूप से या सही माना जाता हो या एक्सेप्ट किया जाता हो, that is called legally acceptable.
Legally acceptable. Acceptable.
एक वर्ड है बेटा, बोलो कन्विंसिंग, जिस पर कन्विंस यानी कि जिस पर भरोसा किया जा सके।
Convincing.
लेजिटिमेट, बोलो एक ये वर्ड बहुत अच्छा लगा, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है।
Legitimate.
लेजिटिमेट का मतलब सही होता है, राइट। कहते भाई आपको जैसे मान लीजिए आप लेट आए, अगर आपका रीजन लेजिटिमेट है तो आपको डांट नहीं लगेगी, पर अगर आप लेट आए और आप जो रीजन बता रहे हो वो लेजिटिमेट नहीं है, वो वैलिड नहीं है, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। लीगली का मतलब यह है कानूनी रूप से, कानून का मतलब जो चीज सही हो वो करना, राइट, that is called legal. और जो सही नहीं है वो करना वो इलीगल होता है। तो लेजिटिमेट रीजन देना होता है। बोले you have to give legitimate reason for your fault.
You have to give legitimate reason for your fault.
अगर गलती पर आप हैं तो उसका लेजिटिमेट रीजन कि ये फॉल्ट आपसे क्यों हुआ, अगर वो रीजन लेजिटिमेट है तो आपको आ, माफ भी किया जा सकता है। लेजिटिमेट का मतलब सही, सूटेबल मतलब सही। तो वैलिड में मुझे एक ही शब्द है जो आ, बहुत अच्छा मिला, बाकी इसकी एक्सप्लेनेशन ये है। वैलिड का मतलब होता है लीगली एक्सेप्टेबल। अगर आप अपने ऑफिशियल लेवल पर, अपने एग्जाम के लेवल पर पूछेंगे तो वैलिड को हम कहते हैं लीगली एक्सेप्टेबल, सूटेबल, लेजिटिमेट या फिर कन्विंसिंग, इस पर भरोसा किया जा सके। अगर हम उल्टे को देखें तो उल्टे में इनवैलिड, अनट्रू और इलॉजिकल।
इनवैलिड, वैलिड का उल्टा हो गया। अनट्रू मतलब जो चीज सच नहीं है। इलॉजिकल मतलब बगैर सर पैर की बात, राइट। ये शब्द भी बहुत अच्छा है, इलॉजिकल वैसे कॉमन शब्द है जिसमें कोई लॉजिक ना हो, बगैर सर पैर की बात की गई हो, वो इलॉजिकल है। जरा स्टेटमेंट लेते हैं, राइट, देखते हैं कि इससे वाक्य, right, let's take this licence, बोलो, is valid only for one year, यानी कि this licence is valid only for one year, क्या एक साल के बाद भी आ, वो इस्तेमाल में आ सकेगा या फिर वो लीगली एक्सेप्टेबल नहीं होगा?
This license is valid only for one year. Legally acceptable नहीं।
यानी कि एक साल के बाद वो जो लाइसेंस जो आपको दिया जा रहा है that will not be legally acceptable. बोले this licence is valid, यानी कि वैलिड की जगह मैं क्या भर सकता हूं, legally acceptable, convincing, legitimate, suitable, only for one year, यानी कि सिर्फ एक साल काम आएगा, बाकी और काम नहीं आएगा।
This license is valid. Yes, sir. One year.
This licence is legally acceptable या valid only for one year. तो वैलिड को हमने देखा और लास्ट में टेस्टिंग में कोई भी वर्ड मिल सकता है इनमें से, जरूरी नहीं कि वैलिड ही मिले, हो सकता है लेजिटिमेट मिल जाए, हो सकता है सूटेबल मिल जाए, राइट। तो जो वर्ड मिले आपको पहचानना होगा। लेट्स मूव, सेकंड पर चलते हैं। बोले विंडिकेट, बहुत अच्छा शब्द है।
Vindicate.
प्रूव समथिंग ट्रू, यानी कि किसी चीज को बिल्कुल सही बोले प्रूव समथिंग ट्रू, किसी चीज को सच साबित करना वो विंडिकेट होता है।
Prove something true.
विंडिकेट का मतलब आ, अपने आप को सही साबित करके निर्दोष साबित करना भी होता है। विंडिकेट का मतलब एक तरीके से एक्विट भी होता है, सजा से माफी भी होता है। अगर हम कहें द जज has vindicated the
The judge has vindicated the accused.
accused, जिस पर आरोप था उसको विंडिकेट कर दिया, इसका मतलब कोई सबूत उसके खिलाफ मिला नहीं तो उसको माफ कर दिया गया। तो विंडिकेट का मतलब दो तरीके से होता है। एक तो इसका मेन मीनिंग जो है वो यहां पर है आपके सामने, प्रूव समथिंग ट्रू, किसी चीज को सच साबित करना, जिसको गलत माना गया था, यानी कि वो सही था और उसको गलत माना जा रहा था, तो किसी चीज को सच साबित करना, that is called prove something true.
True.
Defend, बोलो, तो ये वर्ड बड़ा अच्छा है, डिफेंड है, राइट।
Defend.
जस्टिफाई, जस्टिफाई का भी मतलब किसी चीज को न्याय संगत साबित करना, सही साबित करना, जस्टिफाई।
Justify.
बोले क्लियर।
Clear.
अगला वर्ड बेटा बड़ा इंपॉर्टेंट है, बोले अक्विट।
Acquit.
अक्विट का मतलब है सजा से माफी, जैसे कि मैं बात कर रहा था आपको, राइट, कि जज ने उसको एक्विट कर दिया क्योंकि कोई आ, पुख्ता सबूत उसके खिलाफ नहीं मिल पाया, तो एक्विट का मतलब सजा से माफी है, राइट। क्लेम भी है कि भाई इस बात को क्लेम किया जा सकता है, यानी कि हम क्लेम कर सकते हैं किसी चीज के खिलाफ क्लेम होता है कि अगर आरोप लगे तो क्लेम किया जाएगा कि मैंने कुछ ऐसा नहीं किया है। अब देखो ध्यान से, इसमें बड़ा प्यारा शब्द है। एक तो विंडिकेट का मतलब हो गया किसी चीज को सही साबित करना, सही साबित ना करके उसको डिसअप्रूव करना। डिसअप्रूव का मतलब आप प्रूव नहीं कर पाए। जब आप जब आप अपने आप को प्रूव कर पाए कि आप सही बोल रहे थे तो वो विंडिकेट है, पर जब प्रूव नहीं कर पाए वो क्या हो जाता है, डिसअप्रूव हो जाता है।
Disapprove.
वो क्या हो गया, डिसअप्रूव।
Disapprove.
या फिर एक वर्ड आ गया बेटा, बोलो टेंट।
Taint.
ये बहुत अच्छा शब्द है। टेंट का मतलब होता है किसी पर दाग लगाना, किसी चीज पर दाग लगाना क्या होता है बेटा, टेंट।
किसी पर दाग लगाना। Taint.
जैसे टेंट द इमेज, बोलो किसी भी चीज पर दाग लगाना जो है वो टेंट कहलाता है बेटा, वो टेंट है।
Taint the
अक्यूज का मतलब आप जानते हैं किसी पर आरोप लगाना, कीचड़ उछालना कि भाई तुमने किया ये काम, दैट इज कॉल्ड अक्यूज। यानी कि कोई गलत काम हुआ उसको किसी के ऊपर डालना, वो क्या है बेटा? अक्यूज, राइट। तो डिसअप्रूव, टेंट, डिसअप्रूव, टेंट बहुत अच्छा शब्द है, अक्यूज बहुत अच्छा शब्द है। अक्यूज माने किसी को आरोपी घोषित करना, राइट। तो ये टेंट और अक्यूज, इसमें जो वर्ड हमारे सीखने के हैं वो बहुत अच्छे अच्छे शब्द आपको मिले। विंडिकेट मिला, अक्विट मिला, टेंट बहुत अच्छा शब्द है। कहते हैं डोंट टेंट माई इमेज, बोलो Right, don't taint the name of your family, Right.
Don't taint my image. Don't taint the name of your family.
इसी में वर्ड आगे बोले accuse, You can't accuse me for your loss, अपने लॉस के लिए आप मुझ पर आरोप नहीं लगा सकते।
Accuse. You can't accuse me for your loss.
यानी कि अक्यूज का मतलब होता है आरोप लगाना, दाग लगाना। स्टेटमेंट लेते हैं, she welcomed the opportunity, यानी कि उसने अवसर का स्वागत किया।
She welcomed the opportunity.
वो अवसर कैसा था? स्वागत करना वेलकम है। बोले she welcomed the opportunity to vindicate herself.
She welcomed the opportunity to vindicate herself.
फिर से बोलो,
She welcomed the opportunity to vindicate herself.
अगर वाक्य की सेंस नहीं निकालेंगे बेटा तो कोई फायदा नहीं इन सेशंस को लेने का। वाक्य का मतलब जरूर निकाले कि उसने वो जो अवसर उसे मिला, क्या अवसर मिला, उसने उस अवसर का लाभ उठाया, उसने उस अवसर का स्वागत किया जिसमें कि वो अपने आप को सही साबित कर दे। यानी कि लोग उसे कह रहे थे कि ये दोषी है, इसने गलत किया, या लोग उसे गलत समझ रहे थे। विंडिकेट हर सेल्फ का मतलब है justify herself, defend herself, right. एक तो होता है कि व्यक्ति एक तरफा आरोप लगाता चला जाए और सामने वाले को मौका ना दे एक्सप्लेन करने का, जस्टिफाई करने का। पर जब उसने मौका मिला तो उस मौके का पूरा फायदा उठाया। इसी में कह रहे कि भाई उसने, उसे जब मौका मिला कि तुम अपने पक्ष में क्या कहना चाहते हो, तो उस उस महिला ने अपना पूरा पूरा फायदा उठाया। She welcomed the opportunity to vindicate herself, बोलो
She welcomed the opportunity to vindicate herself.
यानी कि जो उसे जस्टिफाई, अपने आप को जस्टिफाई करने का जो मौका मिला था उसको वेलकम किया। बोलो बेटा बात समझ में आई? बहुत अच्छे, आगे बिल्कुल सही, पार्टिसिपेट करते रहेंगे, लगातार लगातार मेहनत करते रहेंगे, चीजों में जुड़ते रहेंगे, और लास्ट में जब टेस्ट आएगा तो सारे के सारे अपना नंबर भी बताया करो कि कितने नंबर आए, कि कितने नंबर नहीं आए, कमेंट करके कमेंट सेक्शन में। That is very important, right. So अगला वर्ड हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट, बोले विवाशियस।
Vivacious.
जहां भी विव वर्ड आता है ना, विव का मतलब जीवन होता है बेटा। विव का मतलब क्या होता है?
जीवन।
जैसे सर्वाइव, बोलो, उसमें भी विव वर्ड आता है, वी आई वी, सर्वाइव।
Survive.
विव का मतलब कोई जीवन बच पाया। रिवाइव, दोबारा से उसमें जान फूक दी, दोबारा से जीवन उसमें आ गया। ऐसे यहाँ पे वर्ड विव वर्ड आ रहा है, इसका मतलब कहीं जीवन से संबंधित, यानी कि जो जिंदा दिल होता है, बोले विवाशियस।
Vivacious.
विवाशियस को जो एग्जैक्ट मतलब है, उच्चारण तोड़ लिया करो अगर नहीं पढ़ा जाए, विवासियस, बोलो विवाशियस।
Vivacious.
और बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला और बहुत ज्यादा रिकरेंट में न्यूज़पेपर वगैरह में, मैगजीन में खूब मिलेगा, राइट। जो भी व्यक्ति एनर्जेटिक हो, पूरी ताकत से भरा हुआ, पूरी ऊर्जा से भरा हुआ, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं, बोलो विवाशियस, राइट।
Vivacious.
यहाँ पे जो मीनिंग है ये रहा full of energy, जो एनर्जी से भरा होता है, that is called full of energy, बोले vivacious, Vivacious, Full of energy.
Full of energy. Vivacious. Vivacious. Full of energy.
यहाँ पे एक वर्ड आगे बेटा, बोलो स्पिरिटेड।
Spirited.
स्पिरिटेड का मतलब ही होता है ऊर्जा से भरा हुआ, ताकत से भरा हुआ, जो स्पिरिटेड प्लेयर है, राइट। तो जो बहुत ऊर्जा और बहुत ताकत से भरा हुआ, that is called spirited. Word आ गया बबली।
बबल्स, बबली का भी मतलब होता है एनर्जेटिक, बबली अपने आप में एनर्जेटिक होता है। लाइवली, चीयरफुल, इसका मतलब बहुत ज्यादा ताकत से, ऊर्जा से भरा हुआ, यानी कि खुश।
Lively, cheerful,
खुश कौन रहेगा? जो एनर्जी जिसके अंदर नहीं है या बहुत एनर्जी है?
बहुत
जिसमें बहुत एनर्जी है वो चीयरफुल होता है। एक बार फिर से पढ़ते बोले विवाशियस, मतलब क्या निकला?
Vivacious, full of energy, spirited, bubbly, lively, cheerful.
Full of energy. बोले spirited, bubbly, lively, cheerful. इसके उल्टे में देखो बहुत अच्छा शब्द मिल रहा है, बोले लैंग्विड। और लैंग्विड का मतलब क्या है?
Languid, lazy,
लेजी। पर आपके सीखने का लेजी है या लैंग्विड है? लैंग्विड है।
languid,
क्यों? क्योंकि ये अटका सकता है आपको, ये अटकाएगा नहीं, क्योंकि लेजी तो कोई भी जानता है, छोटे छोटा बच्चा जानता है, पांचवी छठी क्लास का। लैंग्विड शब्द आपके लिए अच्छा है। ड्रीमी मतलब जो हमेशा सपने में रहे, यानी कि कर्म करना उसके बस की नहीं है, बस वो सपनों में रहता है, ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, वो ड्रीमी किस्म का पर्सन है, कर्म नहीं करेगा, ज्यादा ड्रीम्स लेगा। बोले languid, lazy, dreamy.
languid, lazy, dreamy.
Sentence लेते हैं बेटा, even the most sedentary,
Even the most sedentary,
right, एक बार इसको क्लियर कर लेते हैं। सीडेंट्री का मतलब होता है सैड, उदास, बहुत ज्यादा पथेटिक, बुरी हालत वाला। सीडेंट्री सोल का मतलब होता है बड़ी पेसिमिस्टिक और बहुत ज्यादा नकारात्मक सोचने वाला, that is called sedentary. Sedentary का मतलब होता है लेजी ही मान लीजिएगा एक, एक तरीके से, लैंग्विड। सीडेंट्री का मतलब एक तरीके से लेजी, सुस्त, ढीला, बीमार, राइट। इवन द मोस्ट, बोलो sedentary slob.
even the most sedentary slob
sedentary slob का मतलब बहुत ही लेजी फेलो। स्लोब का मतलब यहां पे क्या है? फेलो। फेलो का मतलब व्यक्ति, स्लोब का मतलब यहां व्यक्ति से है, यानी कि बहुत ज्यादा सुस्त व्यक्ति भी कैन फील, बोलो
can feel
रिवाइटलाइज्ड।
revitalized.
रिवाइटलाइज्ड का मतलब क्या है? उसमें ताकत महसूस होती है, वो अपने अंदर विवाशियस महसूस करेगा, अपने आप को बहुत ताकत महसूस करेगा। रिवाइटलाइज मतलब किसी ने जान फूंक दी हो, जैसे जैसे दोबारा से बॉडी को वाइटलाइज कर दिया हो, बॉडी को दोबारा से पावर दे दी हो। फिर से बोले, even the most lazy fellow sedentary slob can feel revitalized in the presence of a vivacious soul.
Even the most lazy fellow, sedentary slob can feel revitalized in the presence of a vivacious soul.
यानी कि अगर कोई विवाशियस व्यक्ति है, यानी कि कोई एनर्जेटिक व्यक्ति है, सोल का मतलब यहां पे पर्सन से ही है, अगर कोई व्यक्ति बहुत एनर्जेटिक व्यक्ति बहुत जबरदस्त तरीके से जो अपने आप को प्रेजेंट करता है, ऐसी सोल क्या होती है? विवाशियस सोल, बहुत energetic, right. Even the most sedentary, यानी कि बहुत ज्यादा सुस्त व्यक्ति भी कैन फील रिवाइटलाइज, बहुत ताकत महसूस कर सकता है in the presence of a vivacious soul. तो यहां पर अ विवाशियस सोल से मतलब क्या है बेटा, समझ में आया?
Yes, sir.
और यहां पर सीडेंट्री स्लोप से क्या मतलब समझ में आया?
Yes, sir.
यानी कि एक लेजी व्यक्ति भी बहुत ताकतवर महसूस कर सकता है। रिवाइटलाइज का मतलब समझ में आया बेटा?
Yes, sir.
बिल्कुल सही। जो सीडेंट्री स्लोब है वो भी रिवाइटलाइज्ड महसूस कर सकता है जब एक विवाशियस सोल वहां पर प्रेजेंट हो, यानी कि एक व्यक्ति जो ऊर्जावान है वो आपको ऊर्जावान बनने के लिए लगातार प्रेरित करेगा, और व्यक्ति जो सुस्त है वो अपने जैसा, जैसी संगत वैसी रंगत, कुछ ऐसा वाक्य का सेंस है बेटा। बोलो बात समझ में आई?
Yes, sir.
बहुत अच्छे, आगे बढ़ते हैं, राइट। यहां से आगे चलते हैं, तीन वर्ड्स हम कर चुके हैं, right. Let's move to the next word. और नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है, बहुत अच्छा शब्द है, बोले एक्सेंचुएट।
Accentuate, accentuate,
बोलेंगे शाबाश, एक्सेंचुएट। अगर उच्चारण में दिक्कत हो तो यहां पे लिख देता हूं एक्सेन,
Accentuate. Accent,
Accentuate,
Accentuate.
Right. Accentuate का मतलब होता है बेटा, देखो लिखा भी हुआ है सिंगल स्ट्रेस और सिंगल आउट एज इंपॉर्टेंट। इसका मतलब यह है कि किसी चीज पर जोर डालना, सिंगल आउट का मतलब होता है जैसे मान लीजिए कि बहुत सारी चीजें हैं जो आपको जिंदगी में करनी है, ये इतनी सारे काम आपको जिंदगी में करने हैं, पर इसमें से ये वाला जो काम है, अगर कहा जाए कि भाई पढ़ाई तो कभी नहीं छोड़नी, तो पढ़ाई को बार बार, ये सारे कामों में से सबसे ज्यादा एक्सेंचुएट किसे कहा जा रहा है? पढ़ाई को। कि दिमाग अगर डेवलप नहीं कर पाए इंसान होने के नाते, राइट, इंसान होने के नाते अगर दिमाग की ताकत नहीं डेवलप कर पाए, सिर्फ शरीर की ताकत तक सीमित रह गए और दिमाग को आपने इंपॉर्टेंस नहीं दी, तो बेटा हम क्या कहेंगे, राइट, वहां पर हम कहेंगे कि भैया एक्सेंचुएट, राइट, एक्सेंचुएट किसे किया जा रहा है, राइट। तो आपको इन सारे मुद्दों में सबसे ज्यादा जो स्ट्रेस करना है वो किसको करना है? एजुकेशन को।
Education.
तो यहां पर भाई जो शिक्षक होते हैं, जो पेरेंट्स होते हैं, वो अधिकतर आपकी एजुकेशन को क्या करते हैं, क्या करते हैं बेटा? एक्सेंचुएट करते हैं।
Accentuate.
वो अधिकतर स्ट्रेस और सिंगल आउट एज इंपॉर्टेंट। इसका मतलब अब यहां पे देखो सिंगल आउट का मतलब क्या होता है ये भी समझ लो। इसमें बहुत सारे मुद्दे थे जो जिंदगी में आपके आते हैं, पर इसे सिंगल आउट किसे कर लिया गया? एजुकेशन को।
Education.
जिसकी एजुकेशन, जिसकी शिक्षा बहुत अच्छी है, वो डेफिनेटली एक मजबूत जीवन को जिएगा, राइट। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई?
Yes, sir.
सो स्ट्रेस और single out as important, highlight. ये देखो, यानी कि हमने क्या किया, जब हमने उसे स्पेशली अलग निकाला तो उसको हमने हाईलाइट किया कि नहीं किया?
Yes, sir.
हमने उस पर दबाव डाला कि नहीं डाला?
Yes, sir.
हमने उसी पर अधिकतर स्ट्रेस किया कि भाई यही काम बहुत इंपॉर्टेंट है, बोले स्ट्रेस, राइट।
Stress.
अगला वर्ड है एम्फेसाइज, हमने एम्फेसाइज किया।
Emphasize.
ब्रिंग टू लाइट, यानी कि हमने इसी पॉइंट को क्या किया, एक्सेंचुएट किया और प्रकाश में लाया।
Bring to light.
अगला वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, बोले प्ले डाउन, किसी की इंपॉर्टेंस को खत्म कर देना, बोलो प्ले डाउन, यानी कि किसी के महत्व को खत्म कर देना, वो क्या है?
Play down. Play down.
प्ले डाउन है, राइट, प्ले डाउन है।
Play down.
जैसे भाई ये जो आ, कहा गया गवर्नमेंट के द्वारा एक तर्क पेश किया गया कि इसमें जो ये जो नए कानून आए थे कृषि कानून, उसमें ये बार बार वर्ड आया प्ले डाउन, कि ये जो कृषि कानून है कि जो बीच के बिचौलिए हैं, जो आड़तियों के पास प्रॉफिट जाता है, उस प्रॉफिट को प्ले डाउन कर देंगे, यानी कि उनकी जो उनका जो महत्व है, बीच में जो बिचौलिए जो हैं, राइट, उनके उनकी इंपॉर्टेंस को घटा दिया जाएगा। तो इंपॉर्टेंस को जब जब घटाया जाता है तो जो वर्ड आता है वो क्या है? प्ले डाउन, राइट।
Play down.
कहते हैं never play down the role of family, परिवार के रोल को कभी भी आपको जिंदगी में प्ले डाउन नहीं करना चाहिए।
Never play down The role of family.
इसका मतलब यह कि घटाना नहीं चाहिए, किसी के महत्व को घटा देना। प्ले डाउन का मतलब लिख लेना कि टू मेक लेस इंपॉर्टेंट, यानी कि किसी चीज को कम इंपॉर्टेंट मानना। जब हमने एक बात बताओ, जब हमने एजुकेशन को सबसे इंपॉर्टेंट मान दिया, सबसे इंपॉर्टेंट आपकी जिंदगी में अगर एजुकेशन को मान लिया, तो बाकी सारी की सारी चीजें क्या हो गई?
Play down.
वो प्ले डाउन हो गई। कि बाकी कुछ भी हो, अगर एजुकेशन आपकी हल्की रह गई तो बेटा याद रखना जिंदगी में आप अपने उत्कर्ष तक नहीं पहुंच सकते। अगर आप सोचते हैं कि बाहुबल से नहीं बेटा, मानसिक बल से, क्योंकि बाहुबल भी उसी के अंदर आएगा जिसका मन मजबूत है। जिसका मन कमजोर है वो कितने दिन आ, अपने बाहुबल को मेंटेन रख पाएगा? आज नहीं तो कल उसका मन गंदी आदतों में, गंदे विचारों में, गंदी संगत में चला ही जाएगा। मन मजबूत होना चाहिए ताकि कोई भी गलत चीज आपको खींच ना सके। तो हमने जब एजुकेशन को इंपॉर्टेंट मान लिया तो बाकी सारे रोल क्या हो गए? प्ले डाउन हो गए। तो एक्सेंचुएट का मतलब होता है किसी चीज को इंपॉर्टेंट मानते हुए उस पर जोर डालना, that is called accentuate. इसका मतलब जोर डालना, हाईलाइट करना, किसी चीज को बहुत ज्यादा उभार कर बाहर लाना, that is called bring to light. बोले you could wear a brown shirt to accentuate your brown eyes.
You could wear a brown shirt to accentuate your brown eyes.
ये बड़ा आ, फिल्मी तरीके का एक वाक्य है, पर आपको बेहतरीन समझ में आएगा क्या कि अगर आप अपनी ब्राउन आईज के इफेक्ट को और ज्यादा बढ़ाना चाहते हो तो आपको उसके ऊपर कैसी शर्ट पहन लेनी चाहिए? ब्राउन शर्ट पहन लेनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि कोई बताना चाहता है कि अगर आप अपने फिजिकल अपीयरेंस को और बेहतर तरीके से सिंगल आउट करना चाहते हो, यानी कि भीड़ में से अपनी फिजिकल अपीयरेंस को निकालना चाहते हो, तो वहां पर वाक्य आ गया क्या? ये हो गया ना स्ट्रेस और सिंगल आउट एज इंपॉर्टेंट। अगर आप अपने कपड़ों को अच्छा मानना बनाना चाहते हो तो ये देखो, you could wear a brown shirt to accentuate your brown eyes. बोलो अपने आप से।
You could wear a brown shirt to accentuate your brown eyes.
बोलो बेटा, बात समझ में आई?
Yes, sir.
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। ये एक्सेंचुएट है, इसका मतलब to make something more important या सिंगल आउट करना, स्ट्रेस आउट करना, उस चीज पर जोर डालना, राइट। वाक्य जरूर लिख लीजिएगा। सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना सब साथ साथ होना चाहिए, और अगर साथ साथ नहीं लिख पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, राइट। दूसरी बार देखते हुए हर एक वाक्य पर सेंटेंस जरूर लिख लेना बेटा। जब तक शब्द के साथ वाक्य नहीं लिखोगे, अगर आप ऐसे ही रटते रहोगे accentuate accentuate accentuate, single out single out, कोई फायदा नहीं है बेटा। क्यों? क्योंकि ईंट को सर में नहीं मारना है, जब तक कि वाक्य नहीं समझ में आए तब तक वोकैब सीखने का कोई फायदा नहीं। ईंट सीखी है, ईंट लिए घर बनाने के लिए, अगर घर नहीं बन रहा है तो फिर फायदा नहीं बेटा। स्टेटमेंट लेते हैं, बोले बाउंटी।
Bounty.
बाउंटी के दो मतलब होते हैं। एक तो इसका मतलब होता है ये वाला कॉपियस अबंडेंस वाला, एक तो इसका मतलब क्या है ये copious abundance, the property of copious, यानी कोई भी ऐसी चीज जो प्रचुर मात्रा में हो। एक तो इसका मतलब होता है प्रचुर, और एक इसका मतलब होता है गिफ्ट या फिर इनाम,
प्रचुर. इनाम.
गिफ्ट या इनाम, राइट। जो इनाम वगैरह रखा जाता है दैट्स कॉल्ड बाउंटी। जैसे इसके ऊपर कहते हैं भाई इतने इतने के रुपए का इनाम है, तो जो इनाम रखा जाता है उस इनाम को भी हम क्या कहते हैं बेटा, वो भी बाउंटी होता है। Bounty, the property of copious abundance, यानी कि बाउंटी, बाउंटी का मतलब कॉपियस का मतलब होता है बहुत अधिक मात्रा में, संख्या या मात्रा में ज्यादा। कॉपियस का मतलब होता है या तो संख्या में या फिर मात्रा में बहुत ज्यादा, राइट, बहुत ज्यादा, दैट्स कॉल्ड कॉपियस। जैसे I have copious questions in my mind, बोलो
I have copious questions in my mind.
इसका मतलब there is bounty of questions in your mind. Bounty का मतलब कॉपियस अबंडेंस, आपका दिमाग क्वेश्चन से भरा हुआ है, राइट। जैसे I have copious doubts, बोलो संख्या या मात्रा में बहुत ज्यादा, उसे हम क्या कहते हैं?
I have copious doubts.
कॉपियस। कॉपियस का मतलब बहुत ज्यादा, राइट, पूरी कॉपी भरी हुई है एक तरीके से, इसके लिए वो कॉपियस है, पूरा भरा हुआ है। Bounty, the property of copious abundance. Abundance का मतलब होता है अधिकता, प्रचुरता, राइट। जो प्रचुरता है उसे हम क्या कहते हैं? अबंडेंस कहते हैं। Live the life of abundance, प्रचुरता का जीवन जीना चाहिए, नॉट स्कारसिटी।
Live the Life of abundance.
बोलो scar, इसका उल्टा क्या है?
Not scarcity.
इसका उल्टा है स्कारसिटी। स्कारसिटी का मतलब ना के बराबर कोई चीज हो।
Scarcity.
अबेंडेंस का उल्टा क्या है? स्कारसिटी।
Scarcity.
जैसे आज पानी पीने के लिए आपके पास अबंडेंस में है, इसलिए वैल्यू नहीं जानते, पर अगर पानी स्कारसिटी में होता तो एक एक बूंद इंपॉर्टेंट हो जाती है। यस और नो?
Yes, sir.
तो पानी आज कैसा है? बाउंटी में है, कॉपियस अबंडेंस में है, राइट। और मैंने कहा था ना कि कोई चीज देना, ग्रांट, जो ग्रांट मिलती है उसको हम क्या कहते हैं?
Grant. Grant. देना.
एक तरीके से वो ग्रांट गिफ्ट होती है ना।
Yes, sir. Yes, sir.
तो ये मीनिंग निकल सकते हैं इसके। रिवॉर्ड, रिवॉर्ड माने इनाम है, किसी के ऊपर इनाम रख दिया गया, रिवॉर्ड माने इनाम है, पेमेंट दी गई किसी को, यस और नो, राइट।
Reward. Payment. Payment. Yes, sir.
अब देखो प्राइस, गिफ्ट, इनाम आ गया ना।
Yes, Yes, sir.
बाउंटी के ये मतलब निकल सकते हैं। एक है इंसेंटिव, बोलो, इसका मतलब आपने एक्स्ट्रा काम किया उसके लिए आपको एक्स्ट्रा इंसेंटिव दिया जाता है, एक्स्ट्रा पैसे दिए जाते हैं, ये भी सेंस निकल सकती है।
Incentive.
अच्छा उल्टा देखो, बोलो पेनल्टी और फाइन, है ना।
Penalty. Fine. Fine.
पेनल्टी और फाइन का मतलब ये हो गया कि भाई किसी पर फाइन लगेगा, पेनल्टी लगेगा, गलत किया है, यस और नो।
Yes, sir.
भाई ये तो गिफ्ट हो गया इसका मतलब तो, और गिफ्ट का उल्टा क्या हो गया? पेनल्टी और फाइन हो गया, यस और नो।
Penalty or fine. Yes, sir.
रिवॉर्ड का उल्टा क्या होगा?
Penalty.
पेनल्टी और फाइन ही तो होगा, जुर्माना होगा, यस और नो।
Yes, sir.
भाई इनाम का उल्टा क्या होगा? जुर्माना होगा। जरा स्टेटमेंट लेते हैं। अगला वाक्य बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत गजब का वाक्य है, ध्यान से समझिएगा। बोले a government known for its bounty, एक ऐसी गवर्नमेंट जिसके पास चीजें प्रचुर मात्रा में हो।
A government known for its bounty
यहां पर बाउंटी का मतलब क्या है? प्रचुर मात्रा में। एक ऐसी गवर्नमेंट जिसके पास कोई कमी ना हो, जैसे यूएसए की गवर्नमेंट है, यूके की गवर्नमेंट है, राइट। जितनी बहुत सारे देशों का पूरा पूरी इकोनॉमी नहीं है, उससे कई गुना ज्यादा उनका रक्षा बजट है, डिफेंस का ही सिस्टम है, राइट। यानी कि government known for its bounty, यानी कि ऐसी गवर्नमेंट जो अपनी प्रचुरता के लिए जानी जाती है, विल प्रोबेबली, बोलो, set a large bounty, यानी कि इनाम रखा जाता है।
will probably set a large bounty.
अरे सांभा कितना इनाम रखी है रे सरकार हमारे सर पे, तो वो जो इनाम है वो यहां पे बाउंटी का मतलब क्या है? इनाम।
No.
यानी कि जो सरकार जिसके पास पैसा प्रचुर मात्रा में है वो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा इनाम रखेगी on the head of a murderer at large. At large का मतलब जो क्राइम करके फरार है, एट लार्ज का मतलब फरार, जो क्राइम करके फरार हैं, यानी कि क्राइम करके सजा बिना पाए घूम रहे हैं, वो क्या होते हैं?
Fraud.
एट लार्ज, यानी कि to escape without punishment.
At large.
At large का मतलब उन्हें सजा नहीं मिलती क्योंकि वो बच जाते बिना ही सजा के, उनको हम क्या कहते हैं? एट लार्ज, कानून की पकड़ से बाहर।
Large. कानून की पकड़ से
एट लार्ज का मतलब क्या है? कानून की पकड़ से बाहर। कभी भी कहते हैं यार पकड़ से वो बाहर है, यानी कि वो हाथ में नहीं आ रहा, यानी कि वो फरारी पर है, बोले एट लार्ज।
At large.
कहते हैं यार उसने दो आदमियों को मार दिया but he is still at large, बोलो he is still at large.
He is still at large.
पूरा वाक्य मेरे साथ बोलेंगे और वहां बोलना वो आपकी ईमानदारी, आपका धर्म है, क्योंकि कर्म ही धर्म है बेटा, कर्म आपके हाथ में, बाकी और कुछ नहीं। तो बोले बहुत अच्छे से, बोले he has murdered two persons but he is still at large.
He has Murdered two persons, but he is still at large.
अब मुझे बताओ, उसने दो आदमियों को तो मार दिया, पर वो कानून की पकड़ में है या पकड़ से बाहर है?
पकड़ से बाहर।
जैसे ही आपने कहा कि एट लार्ज, इसका मतलब अभी बहुत दूरी है, कानून के हाथ उस तक पहुंच नहीं पा रहे हैं, एट लार्ज, राइट। तो ऐसा, ऐसी गवर्नमेंट जो अपनी प्रचुरता के लिए जानी जाती है, जिसके पास साधन प्रचुर मात्रा में है, will probably set a large bounty, बहुत बड़ा इनाम। जैसे एक व्यक्ति के लिए 10 करोड़ रुपए का इनाम, कोई इसका नाम बता देगा तो हम 10 करोड़ रुपए देंगे, तो ये क्या होगा, एक लार्ज बाउंटी उसके सर पे रख दी, on the head of, yes और नो, यानी कि इसके सर पर, लिविंग और डेड कोई भी दे दे, on the head of a murderer at large.
Yes, sir.
अगर कोई खूनी फरार है, अगर कोई खूनी कानून की पकड़ से बाहर है, तो कोई भी गवर्नमेंट जो अमीर है उसके ऊपर एक बड़ा इनाम रख देती है। बोलो बेटा बात समझ में आई? तो Bounty के दोनों मीनिंग को क्लियर करने की कोशिश की मैंने, और मेरे हिसाब से आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा।
Yes, sir.
और ये वाक्य जरूर लिख के इनको बार बार पढ़ना, इसी से कॉम्प्रिहेंशन सारी सारी चीजें आपकी डेवलप होती जाएंगी धीरे धीरे बेटा, राइट। अगला वर्ड है बेटा, बोलो कॉन्टूर, बोलो शाबाश।
Contour.
कॉन्टूर का मतलब आउटलाइन और शेप, ये बहुत अच्छा शब्द है, राइट। कॉन्टूर पढ़ा जाएगा, कॉन और टूर, टूर आप पढ़िए तो कॉन्टूर का मतलब होता है बेटा आउटलाइन और शेप, राइट। जैसे मैं अगर यहां खड़ा हूं तो ये, ये जो है, ये, ये जो भी आपको दिख रही है पूरी की पूरी शेप, ये जो शेप है ये क्या है, ये कॉन्टूर ऑफ the body है बेटा, जो आउटलाइन है मेरी, राइट। कितने ही बच्चे ऐसे हैं जो पेंसिल से, राइट, अगर कभी मौका मिल-, मिला तो बहुत कितनी सारी ऐसी पेंटिंग है बच्चों ने अपने हाथ से पेंसिल से बना के इतनी जबरदस्त और ऐसी कैसी आकृति उसमें आपको दिखाई देगी, यानी कि शरीर का एग्जैक्ट वही पैरामीटर और बिल्कुल पेंसिल से, नो कलर, कोई कलर उसमें इस्तेमाल नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ पेंसिल से ये कोट बना दिया गया। मान लो मफलर है तो मफलर, जो भी चीज है वो एग्जैक्टली ऐसे कैसे चेहरा मेरा जो है उन्होंने ऐसे कैसा ड्रॉ करके वो, अ, गिफ्ट कर देते हैं। ऐसे करीबन करीबन 10-12 पेंटिंग्स मेरे पास रखी हुई हैं, राइट, जो बच्चों ने खुद अपने हाथ से बना के मुझे गिफ्ट किया बैच के एंड होने पर, राइट, के बैच के एंड होने पर कि सर आप नहीं तो भूल जाएंगे, अ, आपने हजारों लाखों के स्टूडेंट्स को पढ़ाया तो हम कैसे याद रहेंगे। तो वो जो 10-12 पेंटिंग्स जो पेंसिल से बनाकर बच्चे गिफ्ट कर जाते हैं अधिकतर, इक्का दुक्का उसमें से कलर में से भी हैं, तो उसमें वो किस चीज़ का ध्यान रखते हैं, वो ध्यान रखते हैं किसका, कॉन्टूर का, वो आउटलाइन का ध्यान रखते हैं कि वो ना बिगड़ जाए। तो कॉन्टूर का मतलब आउटलाइन है, शेप है, shape of something, form, type, way, mode, manner, line, curve. Curve का मतलब मोड होता है, जहां जहां कोई चीज मुड़ती, मुड़ती है। कॉन्टूर बहुत अच्छा शब्द है, बहुत अच्छा शब्द है। जैसे बोले a shoe that fits well, ऐसा कोई भी जूता जो बढ़िया फिट होता है, along the contours और the shape of your foot, जो आपके फुट के साथ अच्छे से अच्छे से क्या होता है बेटा, फिट होता है आपकी शेप के साथ, is a good fit.
A shoe that fits well along the contours or the shape of your foot is a good fit.
यानी कि किस जूते को आप फिट मानोगे? अब देखो ध्यान से, बहुत अच्छा शब्द है, a shoe that fits well along the contours और the shape. यहां पे कॉन्टूर्स को क्या कह दिया, शेप।
जो आपकी पैर की शेप है, राइट, अगर उसके हिसाब से जूता अपने आप को मोल्ड कर लेता है। मान लीजिए आपके पैर की शेप मतलब जैसी भी है, अगर पैर की शेप ऐसी है और जूता ऐसे ही है, कई बार होता है ना कि पतली नोक वाला जूता बहुत सारे नहीं पहन सकते, उनको चौड़े पंजे वाला जूता चाहिएगा। क्यों? क्योंकि उनका जो पंजा है वो चौड़ा है, तो उनके जो पैर की जो कॉन्टूर बनेगी वो चौड़ी बनी ना आगे से, तो उन्हें आगे से जूता कैसा चाहिए?
Yes, sir.
खुला हुआ। अगर वो पतली चोंच वाला पहनेंगे तो इसका मतलब उनकी वॉट लग जाएगी शाम तक, राइट, कोई छाला वाला हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो जूता उनकी जो पैर की कॉन्टूर है, यानी कि पैर की जो शेप है उसे फिट नहीं करेगा। बोलो बेटा बात समझ कि नहीं आई? और जिनका पंजा पतला है, अगर वो चौड़े पंजे वाला पहने तो जूता वो निकल निकल के भागेगा, क्योंकि वो पकड़ नहीं बना पाएगा।
Yes, sir.
यस और नो?
Yes, sir.
किसको हम गुड फिट माने? <clears throat> A shoe that fits well, बोलो, along the contours और shape of your foot is a good fit.
A shoe that fits well along the contours or shape of your foot is a good fit.
उसी को कहा जाएगा कि वो अच्छा फिट है, यानी कि वो जूता सही आ रहा है आपको। अगला, गद्दे। देखिए, a mattress that contours to your body
A mattress that contours to your body,
adjusts to your shape.
adjusts to your shape.
इसका मतलब ये बेटा, एक ऐसा ऐसा mattress contours to your body, यानी कि आपकी बॉडी के हिसाब से जो आकार लेता है, जो आउटलाइन, बॉडी के आउटलाइन के हिसाब से अपने आप को ढाल लेता है, वो आपकी शेप के हिसाब से बहुत अच्छे तरीके से क्या करता है, एडजस्ट करता है। तो कॉन्टूर का मतलब क्या है? आकृति, आउटलाइन, शेप, कर्व। अगर कोई गाड़ी बना रहा है तो पहले इंजीनियर उसका क्या बनाएंगे, एक कॉन्टूर बनाएंगे। जैसे आप कई बार पेंट में क्या करते हैं, राइट, जो एम एस पेंट है या फिर स्लाइड बनाते हैं, तो स्लाइड्स में क्या करते हैं आप, कॉन्टूर्स, अलग अलग तरीके की कॉन्टूर्स, कर्व्स और आउटलाइंस का इस्तेमाल करते हैं। बोलो, बोलो बेटा बात सुने कि नहीं?
Yes, sir. Yes, sir.
तो आप इसको भी कॉन्टूर कह सकते हैं। ये जो ऊपर से ये जो आउटलाइन आ रही है ये बॉक्स की, ये बॉक्स क्या है, एक तरीके से कॉन्टूर है, शेप है। बोलो बेटा बात समझ में आई?
Yes, sir.
आगे बढ़ते हैं। बोले पेन्योरी। पेन्योरी का मतलब क्या है? गरीब। पेन्योरी का मतलब क्या है? जो गरीबी है, जो पॉवर्टी है, जो गरीब जिस यातना से गुजरता है उसको हम क्या कहते हैं? वो गरीबी है। A state of extreme destitution. Destitution का मतलब क्या है? डेस्टिट्यूशन का मतलब है बेसहारापन, यानी कि डेस्टिट्यूशन का मतलब हर एक चीज का अभाव,
अभाव.
किसी भी चीज की कमी। A state of extreme destitution, destitution का मतलब कमी का एक्सट्रीम जो होता है उसे हम क्या कह रहे हैं? पेन्योरी।
Penury.
पेन्योरी माने क्या है? पॉवर्टी।
Poverty.
ये तो वर्ड आप जानते ही हो, तो ये वर्ड किसी काम का नहीं क्योंकि बच्चा भी जानता है।
Yes, sir.
ये वर्ड अच्छा है, penury. A state of extreme destitution, यानी कि अभाव का जो एक्सट्रीम है, राइट, अभाव का extreme, a state of extreme destitution is called penury.
Penury.
Poverty आप जानते हो, पेनी का मतलब एक पैसा होता है, और पैसा भी अगर ना हो जेब में तो दैट्स कॉल्ड पेनीलेसनेस।
Yes, sir.
बोलो, राइट।
Pennilessness.
तो पेनीलेसनेस का मतलब होता है बेटा जिसमें एक पैसा तक व्यक्ति के पास ना हो, that is called pennilessness. Paucity बहुत अच्छा शब्द है, इसका भी मतलब अभाव या कमी ही होता है। बोले पॉसिटी, पॉसिटी का भी मतलब अभाव और कमी, right, that is called paucity.
Positive. कमी.
उल्टा देखो, रिचनेस, प्रॉस्पेरिटी बहुत अच्छा शब्द है। रिचनेस आप जानते हो, प्रॉस्पेरिटी का मतलब खुशहाली, ये बहुत अच्छा शब्द है। फेट का मतलब क्या है? भाग्य।
यानी कि किसी पर भाग्य अगर मेहरबान है तो कहते हैं फेटफुल। फेट का मतलब क्या है? भाग्य। फेट माने भाग्य, प्रोस्पेरिटी माने भी भाग्य, और खुशहाली रिचनेस माने अमीरी। स्टेटमेंट लेते हैं, मोहन फाउंड मीरियड।
Mohan found Myriad.
बहुत अच्छा शब्द है बेटा, स्पेशली इसको आउटलाइन करना, स्पेशली इसको इंपॉर्टेंट मान के अंडरलाइन करना और लिखना। बोले मीरियड, उच्चारण क्या है इसका?
Myriad. Myriad.
मीरियड का मतलब डिफरेंट होता है,
Different.
यानी कि अलग अलग तरीके के, डिफरेंट डिफरेंट टाइप या of very very type, of very types. Myriad का मतलब क्या है? अलग अलग प्रकार के, कई प्रकार के, राइट। मोहन फाउंड, बोलो मीरियड माने बहुत तरीके के, कई प्रकार के।
Mohan found.
Mohan found myriad avenues of distractions from his
Mohan found myriad avenues of distraction from his
family's penury.
family's penury.
इसका मतलब यहां पे यह है कि भाई मोहन एक स्टूडेंट है या मोहन एक बिजनेसमैन है और उसे अलग अलग तरीके के ऐसे मौके मिले, अलग अलग तरीके पर ऐसी घटनाएं उसको देखने को मिली अपनी फैमिली की गरीबी के कारण। यानी कि उसको ऐसे मुद्दे आते रहे, जैसे मान लीजिए उसने सोचा कि अब मैं बेहतरीन तरीके से अपनी यात्रा की तरफ चलूंगा, बेहतरीन तरीके से अपनी यात्रा की तरफ चलूंगा, तो उसकी जो फैमिली की पेन्योरी थी, जो फैमिली की गरीबी थी, जो फैमिली का अभाव था, उसके द्वारा उसको अलग अलग तरीके की ऐसी घटनाएं बनी कि उसकी कंसंट्रेशन बनी या डिस्ट्रैक्शन, कि लगातार वो अपने गोल से डिस्ट्रैक्ट होता रहा।
Distraction.
Mohan found myriad avenues of distraction from his family's penury. इसका मतलब यह है कि मोहन को मिले अलग अलग तरीके की ऐसी घटनाएं जिसमें कि उसकी कंसंट्रेशन भंग होती रही, किसके कारण से?
Family penury.
फैमिली की गरीबी के कारण से। एक बार फिर से पढ़ेंगे, बोले Mohan found myriad avenues of distraction from his family's penury.
Mohan found myriad avenues of distraction from his family's penury.
Avenues का मतलब यहां पे मोमेंट्स कह सकते हो, ऐसे बहुत सारे क्षण आए उसकी जिंदगी में, राइट। और जिंदगी तो बेटा टिकी ही, बेसिकली टिकी ही डिस्ट्रैक्शंस या टिकी ही समानता पर नहीं विषमता पर है। यहां पर हजारों ऐसे मौके हैं कि जिंदगी ना बचे, राइट। हजारों ऐसे मौके हैं, अगर सूर्य का तापमान एक डिग्री से ऊपर चला जाए तो हम नहीं बचेंगे, हवा में ऑक्सीजन खत्म हो जाए हम नहीं बचेंगे, धरती में पानी खत्म हो जाए हम नहीं बचेंगे। ऐसे ना जाने एक दिन मतलब बहुत जबरदस्त बादल फट जाए कहीं पर तो हम नहीं बचेंगे। मतलब वो सारी घटनाएं नहीं हो रही हैं तब हम जीवित हैं। उल्का पिंड कोई टकरा नहीं रहा है हमारी अर्थ से, इसलिए हम बचे हुए हैं। यानी कि हमारा जो बचना है वो एक एक्सेप्शन है, राइट। नहीं तो मरने के तो मौके बहुत हैं, मरने के चांस बहुत हैं, तो मीरियड एवेन्यूज बन सकते हैं ऑफ आवर डेथ, बट हम जीवित हैं और जब तक जीवित हैं उस जीवन का पूरा पूरा लाभ उठाना चाहिए, राइट। यहां पे अगर हम देखें तो डिस्ट्रैक्शन के बीच में मोहन को बहुत सारे ऐसे मोमेंट्स मिले डिस्ट्रैक्शन के, वो भी कारण क्या बना? फैमिलीज पेन्योरी। क्या ये बात समझ में आई बेटा?
Yes, sir.
लगातार मेहनत करते रहना है, कुछ नहीं सोचना कि भाई डिस्ट्रैक्शंस आ रही हैं किसी कारणवश, ठीक है वो आती रहती हैं बेटा, जीवन इसी का नाम है। डिस्ट्रैक्शन सिर्फ तब नहीं आएंगी जब आप मर जाओगे।
Right? A dead body does not have any kind of distraction, it has pure concentration because it does not have anything now, right? तमाम डिस्ट्रैक्शंस के बावजूद हमें कंसंट्रेट करना है, यही सही संघर्ष और असली संघर्ष है। अगला वर्ड है बेटा, बोलो रेप्लीट।
Replete.
किसी चीज की भरमार होना रिप्लीट होता है बेटा, भरमार होना इज रेप्लीट, यानी कि कोई चीज बहुत अधिक कॉपियट, कॉपियस अबंडेंस में होती है। फील्ड टू सेटिस्फेक्शन, ये बहुत गजब की बात, अबाउंड आ गया ना, अबंडेंस वर्ड आया था।
Yes, sir.
अपने आप में किसी चीज की कमी ना होना, that is called replete, filled to satisfaction. ये बहुत अच्छा शब्द है बेटा। रेप्लीट का मतलब होता है संतुष्टि के स्तर तक भरा होना, that is called replete, right. क्या कारण है कि जो लोग, कई बार आपने देखा होगा, जैसे बिल गेट्स हैं, वो अपनी संपत्ति का मतलब लगभग आधा हिस्सा हर साल डोनेट कर देते हैं और आ, मतलब हर कुछ साल के दौरान वो डोनेट कर देते हैं और फिर से उससे दुगनी संपत्ति उनके पास आके इकट्ठी हो जाती है। ऐसा दान देने से कहते बढ़ता है, और दान वही दे सकता है जो क्या है, बोलो रेप्लीट, बोले फील्ड टू सेटिस्फेक्शन।
Replete. Filled to satisfaction.
जिसका मन संतुष्ट है वो बांट सकता है, अगर मन असंतुष्ट है तो बेटा वो बांट नहीं पाएगा, राइट। नाच वही सकता है जो अंदर से मस्त है। अगर कोई व्यक्ति बहुत दुखी है और उसे आप नाचने के लिए मजबूर करोगे तो उसके नृत्य में आपको वो मजा आएगा ही नहीं ना। नृत्य में वो नृत्य, वो झलक आपको जो दिखेगी वो मजबूरी की ही दिखेगी, वो मजबूती की नहीं दिखेगी, वो एंजॉयमेंट की नहीं दिखेगी। रेप्लीट का मतलब होता है फील टू सेटिस्फेक्शन, यानी कि सेटिस्फेक्शन के लेवल तक भर देना। बोले फुल, स्टफ्ड, जैसे भरे हुए पराठे को बोलते हैं स्टफ्ड पराठास, राइट।
Full. Stuffed. Stuffed parathas.
जैसे समोसे को बोलते हैं स्टफ्ड पाई, पाई की शेप में होता है तो स्टफ्ड, उसको उसमें आलू आलू भर दिया जाता है।
Stuffed pie.
कोई भी चीज भरी हुई है तो उसे हम स्टफ्ड बोलते हैं। क्या बोलेंगे?
Stuffed.
कोई चीज अगर भरी है तो उसे क्या बोलेंगे? स्टफ्ड। स्टफ का मतलब कोई चीज भरी हुई, जो चीज भरी हुई दैट इज कॉल्ड स्टफ्ड। बोले अबाउंड का मतलब अधिकता में होना, भरा होना, दैट इज कॉल्ड अबाउंड।
Bound.
बोले कंप्लीट, अपने आप में पूरा, संपूर्ण, तभी तो सेटिस्फेक्शन आ रही है, यस और नो।
Complete. Yes, Yes, sir.
बोले missing, Lacking, Wanting.
Missing. Lacking. Wanting.
Lacking से आपको समझ में आएगा किसी चीज की कमी होना, लैकिंग। ये जो सेशन है, अगर इन सेशंस को आपने अच्छे तरीके से अटेंड किया, मैं जुबान देता हूं, न्यूज़पेपर में, मैगजीन में, एग्जाम में कभी कोई ऐसी वोकैब नहीं मिलेगी जो इससे बाहर आपको मिले। यानी कि ये सेशन आपको रेप्लीट कर देंगे। बोलो क्या कर देंगे?
Replete.
बोले these sessions will make you replete in the sense of vocabulary.
These sessions will make you replete in In the sense of vocabulary.
जो वोकैबुलरी की जो सेंस है, वोकैबुलरी का जो अर्थ है, उस मामले में या वोकैबुलरी को समझने के मामले में ये सेशंस आपको रेप्लीट कर देंगे। किसी भी तरीके की लैकिंग, वांटिंग और मिसिंग नहीं बचेगी, कोई चीज आप चूकोगे नहीं। बोले your kitchen is replete with essentials.
Your kitchen is replete with essentials.
Annapurna अगर किसी परिवार में है, यानी कि अन्नपूर्णा अगर मेहरबान है तो होता क्या, क्या किचन में कोई कमी मिलेगी? तो किचन हमेशा क्या मिलेगा? भरा हुआ मिलेगा। किससे? एसेंशियल से। उसमें दाल, चीनी, राइट, उसमें दाल, चीनी, चावल, गेहूं, इसकी कोई कमी कभी नहीं पड़ेगी, कभी कमी मिलेगी नहीं। तो किचन कहते हैं आपके किचन में भरमार है, वो भरपूर है। किस चीज से? एसेंशियल से।
Essential.
जो भी जरूरी चीज है वो आपके किचन में अवेलेबल है। इसका मतलब परमात्मा मेहरबान है, कोई कमी आपके पास, यू आर नॉट लैकिंग। आपका किचन किसी भी चीज में मिसिंग या लैकिंग नहीं है, वो रेप्लीट है किससे? एसेंशियल से। बोलो बात समझ में आई? बहुत अच्छे, एक बार अच्छे से रिवाइज करेंगे पूरे दस करने के बाद। लेट्स स्टार्ट, राइट, शुरू करते हैं।
इससे आगे चलते हैं। Eight sessions, eight words we have done. इस सेशन का हमारा नाइन्थ वर्ड अब आने जा रहा है। बोले सेडिशन।
Sedition.
Sedition का मतलब होता है देशद्रोह बेसिकली, राइट।
देशद्रोह।
किसी को अपने देश के खिलाफ या किसी भी लीगल अथॉरिटी के खिलाफ जो इस वक्त सरकार में है उसके खिलाफ कोई एक्टिविटी करना, that is called sedition. यानी कि एक तरीके से देशद्रोह करना, एक तरीके से जो अथॉरिटी है, जो लीगल अथॉरिटी है इस वक्त जो कि देश संभाल रही है उसके खिलाफ षड्यंत्र करना, that is called sedition.
Sedition.
Sedition के चार्जेस मतलब देशद्रोह के चार्जेस।
देशद्रोह के चार्जेस।
देशद्रोह, देश का मतलब क्या है? इस वक्त देश की सरकार जिसके हाथ में है उसके खिलाफ भी, यानी कि जो लॉफुल अथॉरिटी है। इंसाइट का मतलब क्या होता है? भड़काना,
भड़काना।
राइट। इंसाइट का मतलब क्या होता है? भड़काना, किसी को भड़काना, किसको कहते हैं?
भड़काना।
रेजिस्टेंस का मतलब होता है विरोध, यानी कि विरोध को भड़काना कि भाई लोग ज्यादा से ज्यादा विरोध करें।
विरोध।
Inciting resistance to lawful authority, यानी कि इस वक्त जिसकी सरकार है उसके खिलाफ लोगों को भड़काना, that is called sedition.
Sedition.
वो सेडिशन होता है बेटा, यानी कि जिसकी सरकार है, सरकार किसकी है? देश की, तो ऑटोमेटिकली उससे किससे कनेक्ट किया जाता है? देश से, कि भाई ये देश के खिलाफ एक्टिविटी कर रहे हैं, तो सेडिशन है बेटा, राइट। ये सेडिशन के चार्जेस हैं। इंसाइटिंग, इंसाइट का मतलब भड़काना, रेजिस्टेंस का मतलब क्या है? रेजिस्टेंस का मतलब है विरोध टू लॉफुल अथॉरिटी, यानी कि जो लॉफुल अथॉरिटीज हैं उनके खिलाफ भड़काना। देखो यहां पे एक वर्ड आ गया, बोलो एजिटेशन, बहुत ज्यादा विद्रोह होना किसी चीज का, that is called agitation, right.
Agitation.
किसी चीज का विद्रोह होना या विद्रोह जाग जाना, that is called agitation. बहुत ज्यादा विद्रोह या विरोध करना, बोले ट्रबल मेकिंग, यानी कि एक स्मूथ चीजों को ना होने दे, वो ट्रबल मेकिंग के लेवल पे ले जाया जाए।
Trouble making.
बोले ट्रेजन, राइट। ट्रेजन का भी मतलब क्या है? विश्वासघात, देश से गद्दारी, that is called treason, right.
Treason.
उल्टे में देखें क्वाइटनेस माने शांति, और एलिजियंस का मतलब क्या होता है? ये बहुत अच्छा शब्द है बेटा, बोले अलीजियंस, राष्ट्र, राष्ट्रभक्ति,
Allegiance. राष्ट्रभक्ति।
राइट, राष्ट्रभक्ति, देश प्रेम, ये जो वर्ड आते हैं ना राष्ट्रभक्ति और देश प्रेम, उसे हम अगर इंग्लिश में कहना चाहें तो हम क्या कहेंगे?
राष्ट्रभक्ति।
बोले अलीजियंस।
Allegiance.
बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, बोले अलीजियंस, Right.
Allegiance.
Allegiance का मतलब है राष्ट्रभक्ति, देश प्रेम, क्वाइटनेस का भी मतलब शांति। तो सेडिशन का मतलब देशद्रोह, देश के खिलाफ जो एक्टिविटी की जाती है, that is called sedition. हम स्टेट सेंटेंस लेते हैं बेटा, let's take a statement with it. The Britishers refuse to level the sedition charges against them.
The Britishers refused to level the sedition charges against them.
अब यहां पे देखो ये देम किसे कहा गया होगा, जरा सोचो। देम का मतलब है सरदार भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव। भाई अंग्रेज भी तो ये मानते होंगे ना कि भाई ये जो लोग हैं ये देशद्रोही हैं, ये जो लोग हैं ये आ, देश के हमारे मतलब लॉफुल अथॉरिटी के खिलाफ हैं। इसका मतलब सरदार राजगुरु भगत सिंह हमारे लिए क्या है? वो तो सर्वोपरि हैं हमारे लिए, राइट, वो सबसे ऊपर हैं। पर ब्रिटिशर्स ने क्या किया, उनको बार बार कहा गया कि भाई तुम एक काम करो, लेवल द सेडिशन चार्जेस का मतलब है इनको खत्म कर दो, लेवल द चार्जेस का मतलब है कि इनके ऊपर ये देशद्रोह के जो मुकदमे हैं, जो फांसी की सजा है उसको खत्म कर दो। उनसे बार बार अपील की गई, पर उन्होंने क्या किया, वो उन्होंने माना या रिफ्यूज कर दिया?
Refused.
बोले the Britishers refuse to level sedition charges against Sardar Bhagat Singh, Rajguru and Sukhdev.
The, the Britishers refused to level sedition charges against Sardar Bhagat Singh, Rajguru and Sukhdev.
और उनको हमने क्या कह दिया? देम, यानी कि उन्होंने मना कर दिया कि इनके अगेंस्ट जो सेडिशन के चार्जेस हैं, जो ट्रबल मेकिंग के चार्जेस हैं, जो ट्रेजन के चार्जेस हैं, वो लेवल नहीं किए जाएँगे, यानी कि उन्हें हटाया नहीं जाएगा।
Them.
बोलो बेटा, बात समझ में आई? The last word after that, stay ready for the test. आज का लास्ट वर्ड हम लेने जा रहे हैं, बोले टेनाशियस।
Tenacious.
और टेनाशियस का मतलब दृढ़ होता है बेटा, कोई रिजोल्यूट है अपनी बात पे, अपनी बात पे अड़ गया तो अड़ गया, फिर किसी की बात ना माने, that is called tenacious.
Tenacious.
Stubbornly unyielding, stubbornly unyielding का मतलब बिल्कुल ना, बिल्कुल ना झुकने वाला, राइट, जो बिल्कुल झुकता नहीं है किसी के सामने, राइट।
बिल्कुल ना झुके।
स्टबर्नली अनयील्डिंग यानी कि बहुत ज्यादा जिद्दी तरीके से ना झुकने वाला।
Unyielding.
स्टबर्नली का मतलब जिद्दी तरीके से, अनयील्डिंग माने झुकने, जो बिल्कुल नहीं झुकता, राइट। There called stubbornly unyielding. जैसे जो बच्चे होते हैं वो टेनाशियस होते हैं अपनी बात के, आइसक्रीम चाहिए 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 चाहिए, मुझे नहीं पता मुझे चाहिए तो चाहिए, that is called tenacious attitude, right.
Tenacious.
तो stubbornly, stubbornly unyielding, unyield, yield का मतलब क्या होता है? झुक जाना। यील्ड का मतलब क्या होता है बेटा? झुक जाना। अनयील्डिंग का मतलब क्या होता है? जो कभी ना झुके।
जो कभी
स्टबर्नली माने बहुत जिद्दी तरीके से ना झुकने वाला। अब वर्ड आ गया बेटा, बोलो ऑब्स्टिनेट का मतलब जिद्दी होता है, फर्म का मतलब दृढ़ होता है, स्टबर्न का मतलब क्या होता है?
ऑब्स्टिनेट. Obstinate.
जिद्दी। तो एक तरीके से इन सब का मतलब क्या है?
जिद्दी।
जिद्दी, राइट। तो रिजोल्यूट का भी मतलब है अपनी बात पे दृढ़। अच्छा उल्टा देखो, इनफर्म, इररिजोल्यूट, अनश्योर। इनफर्म, इररिजोल्यूट और अनश्योर, जो अनश्योर हो, राइट। सो इससे आगे चलते हैं, सेंटेंस लेते हैं बेटा। Tenacious memories of my destitute childhood, यानी कि वो ऐसी मेमोरीज हैं, बड़ा गजब का वाक्य है बेटा, बहुत गजब से, बहुत अच्छे से इसको समझना। टेनाशियस मेमोरीज यानी कि वो मेमोरीज हल्की हैं नहीं बेटा, वो इतनी जिद्दी हैं, इतनी जिद्दी हैं कि बार बार दिमाग में आ जाती हैं। Tenacious memories of my destitute childhood. अब डेस्टिट्यूट मैंने बताया था क्या होता है, डेस्टिट्यूशन क्या था? बेसहारा, अभाव, that is called destitute. My destitute childhood, ऐसी मेमोरीज मेरे बचपन की जो बिल्कुल, जिसमें कोई सुविधाएँ नहीं थी, अभाव से भरा हुआ बचपन। Tenacious memories of my destitute childhood have made my youth powerful. अगर मेरी जवानी को मैं कहूँ कि असली ताकत किसने दी है, तो मेरा वो बचपन जो कि बिल्कुल अभाव में गुजरा है, जो कमी में गुजरा है। Tenacious memories of destitute childhood, क्या वो मेमोरीज ऐसी हैं कि वो दिमाग से जा सकती हैं? बिल्कुल नहीं। वो मेमोरीज बार बार दिमाग में आती हैं कि यार ऐसा भी एक समय था कि जिंदगी ऐसी भी होती थी, आज ऐसी है, पर पहले कैसी होती थी। तो tenacious memories of my destitute childhood यानी कि बचपन का वो अभाव का समय, यानी कि वो जो यादें हैं, वो जो दृढ़ और जिद्दी यादें हैं मेरे दिमाग में, tenacious memories of my destitute childhood have made my youth powerful, यानी कि उन्होंने मेरी जवानी के समय को ताकत दी है या ताकतवर बनाया है। बहुत अच्छा वाक्य। और अब हम टेस्ट के लिए तैयार होंगे। एक बार उससे पहले पूरा का पूरा जो हमने पढ़ा है उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Are you ready for that?
Yes, sir.
चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। हम सारे के सारे वाक्यों को एक बार पढ़ लेंगे और देखेंगे वाक्य की सेंस अगर बन रही होगी तो इसका मतलब वो वर्ड मेरे अंदर प्लस हो चुका होगा, राइट। लगभग सौ डेढ़ सौ वर्ड्स हमने किए अभी डिस्कस, और अब हम उसका टेस्ट भी लेंगे। Will take test, right. This licence is valid, legitimate.
This si- this license is valid one year.
This licence is valid only for one year. क्या वाक्य समझ में आया?
Yes, sir.
Vindicate पर चलते हैं। She welcomed the opportunity to vindicate herself.
She welcomed the opportunity to vindicate herself.
क्या ये वाक्य समझ में आया बेटा?
Yes, sir.
विवाशियस पर वाक्य लेते हैं। Even the most sedentary slob, मतलब lazy fellow, right, can feel revitalised in the presence of a vivacious soul.
Even the most sedentary slob, yes, sir, can feel revitalized in the presence of a vivacious soul.
और विवाशियस सोल का मतलब एनर्जेटिक पर्सन, ऊर्जा से भरा हुआ।
Energetic.
अगला वर्ड है एक्सेंचुएट से वाक्य देखते हैं क्या है। You could wear a brown shirt to accentuate your brown eyes.
You could wear a brown shirt to accentuate your brown eyes.
बिल्कुल सही है, वाक्य समझ में आया।
Yes, sir.
Next पर बढ़ते हैं बेटा। A government known for its bounty will probably set a large bounty on the head of a murderer at large.
A government known for its bounty will probably set a large bounty on the head of a murderer at large.
क्या ये वाक्य की कॉम्प्रिहेंशन आपको आ रही है बेटा?
Yes, sir.
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। कॉन्टूर पर चलते हैं। A shoe that fits well along the contours और shape of your foot is a good fit.
A shoe that fits well along the contours or shape of your foot is a good fit.
अगला वाक्य, अ मैट्रेस, मैट्रेस का मतलब गद्दा होता है जिस पर आप लेटते हो, that contours to your body, यानी कि जो आकार बना लेता है, आउटलाइन बना लेता है आपकी बॉडी के हिसाब से, adjust to your shape, वो आपकी शेप के हिसाब से एडजस्ट करता है।
A mattress that contours to your body adjusts to your shape.
अगला वर्ड है बेटा, बोलो penury, a state of extreme destitution.
Penury, a state of extreme destitution.
Destitute word अभी आया था, बेसहारा, अभाव में जो हो वो डेस्टिट्यूट होता है, और डेस्टिट्यूशन का मतलब अभाव होता है, कमी होता है, जिसमें बहुत ज्यादा कमी रही हो वो पेन्योरी है। सेंटेंस लेते हैं, Mohan found myriad avenues of distraction from his family's penury.
Mohan found myriad avenues of distraction from his family's penury.
Family की गरीबी की वजह से उसके पास बहुत सारे ऐसे मौके आए जिससे उसकी जो पढ़ाई है या जो उसकी कंसंट्रेशन है वो भंग हुई। बोलो बेटा बात समझ में आई?
Yes, sir.
रेप्लीट से सेंटेंस लेते हैं, your kitchen is replete with essentials.
Your kitchen is replete with essentials.
आपका जो किचन है वो भरा हुआ है, जरूरी चीजें सारी की सारी उसमें है। सेडिशन लेते हैं statement, the Britishers refuse to level sedition charges against the against them.
The Britishers refused to level sedition charges
और Them में वही हमारे तीन महापुरुष, तीन क्रांतिकारी, ये सुनो, जो बहुत टेनाशियस थे आजादी के लिए।
against them. Yes, sir.
अगला वर्ड टेनाशियस ही है, स्टबर्नली अनयील्डिंग, स्टेटमेंट बड़ा गजब का, राइट। और उसे अब मैंने अपने अनुभव से लिखा, अपनी जिंदगी से रिलेट करके लिखा है, बड़ा दिल से लिखा है। अगला वाक्य, tenacious memories of my destitute childhood have made my youth powerful.
Tenacious memories of my destitute childhood have made my youth powerful.
क्या ये वाक्य समझ में आया?
Yes, sir.
अब जरा टेस्ट के लिए तैयार हो जाओ, बी रेडी। ये टेस्ट आ गया बेटा आपके सामने। चलिए, आपको तीन दिख रहे हैं, राइट, तीनों कीजिए।
Do these three, एक बार आप कर लीजिए और साथ साथ बताते रहेंगे। अगर आप वहां पे आंसर दे पा रहे हो तो साथ साथ बता, बताते भी रहेंगे कमेंट सेक्शन में कि कौन सा आंसर कौन सा है, किसका क्या है। शाबाश, बहुत अच्छे। ट्रेजन है पहला, उसमें आपको जो भी वर्ड दिख रहा है, फिकल है, गॉन्ट है, कैडवरस है, सेडिशन है, अबाउंड है अगला, हैगर्ड, इमेशिएटेड, रेप्लीट, होरी, डेस्टिट्यूट है अगला, एसिमिलेट होगा, पॉवर्टी होगा, एक्सयूड होगा या सेक्रीट होगा। हो गया, राइट? तीन questions, I hope you must have done, आप सबने कर ही लिया होगा।
Yes sir.
Yes, Let's move further, आगे चलते हैं।
Yes sir.
अब आपको करना है चार से लेके छह तक, चार पांच छह आउटलाइन। तो आंसर आपके हिसाब से क्या होगा? क्या कॉन्टूर होगा, विंडफॉल होगा, रेमेडी होगा या अर होगा? पांचवा बाउंटी है, तो आंसर ब्लंडर होगा, लूम होगा, गिफ्ट होगा। ये यहां पर भी एक वर्ड लिख लेते हैं, मान लीजिए यहां पर हम वर्ड लिख लेते हैं एस नाइन का मतलब मूर्ख होता है वैसे, राइट? या फिर just a minute, C option अगर नहीं है तो सी में कोई भी ऑप्शन डाल दीजिए आप। जैसे मान लीजिए आपने डाल दिया ओनस डाल लेते हैं, चलो एस नाइन ओनस, कोई भी वर्ड डालो, मतलब ऑप्शन कुछ भी हो। ओनस का मतलब जिम्मेदारी होता है वैसे, एस नाइन का मतलब मूर्ख होता है। तो ब्लंडर है, लूम है, ओनस है, गिफ्ट है। छठे में ऑब्स्टिनेट, तो आपके हिसाब से क्या ऑब्स्टिनेट में ड्वाइंडल है, लीच है, टेनाशियस है, रिटोर्ट है। ये सारे वर्ड बेटा एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो ऑप्शंस में कोई भी हो। क्या आंसर्स आ पा रहे हैं दिमाग में?
Yes sir.
देखो पढ़ने का फायदा होता है बेटा, पढ़ने का ये फायदा होता है you get to know the right answer. चाहे बेशक आपको साइड वाले वर्ड्स ना भी आ रहे हों, आपको अगर वर्ड का पता है तो आप आंसर टिक कर लोगे। अगर आपको उस वर्ड का मतलब पता है तो you would be able to tick the answer. Accentuate, अब आपको बाकी कुछ नहीं पता, पर अगर आपको ये पता है कि एक्सेंचुएट क्या होता है तो आंसर अपने आप से आ जाएगा।
Yes sir.
Yes और नो?
Yes.
भाई आपको नहीं पता कोर्ट यहाँ पर क्या है, स्ट्यू क्या है, वो क्या है, पर आपको पता है कि आंसर स्ट्रेस है, तो आप, आप ऑटोमेटिकली आप आंसर टिक करोगे बेटा, राइट? कोई दिक्कत नहीं होती। आठवें पर लेजिटिमेट का आंसर ढूंढना है कि वैलिड है, क्रैम्प्ड है, कन्फाइंड है, इमर्स है, क्या मतलब है इसका। नौवें पर आ गए, विंडिकेट का मतलब क्या समझते हैं भाई? विंडिकेट का आंसर क्या होवर है, टेपर है, स्लैकन है या जस्टिफाई है, राइट? लास्ट वर्ड हमारे पास बचा और उसके बाद डिस्कस करने पर आएंगे और फिर आप अपने नंबर मैच कर लीजिएगा। विवाशियस आपके हिसाब से क्या है? विवाशियस का मतलब टार्डी है, लाइवली है, डायलेटरी है या फिर प्रॉम्प्ट है?
Enough time I hope, right. और 10 क्वेश्चंस, लगभग 50 वर्ड्स और नए वर्ड्स हमें मिलेंगे इसमें सीखने को, राइट। जो हमने 100-150 वर्ड्स डिस्कस किए वो तो किए ही किए। Now it's time to learn more words in the form of options, right. तो चलिए टेस्ट बड़ी ईमानदारी से, क्योंकि परीक्षा सबसे अच्छी चीज होती है और परीक्षा बहुत गजब की चीज सिखाती है। पर शिक्षक है तो पहले सिखाना चाहिए, फिर परीक्षा लेनी चाहिए। पहला वर्ड ट्रेजन है। ट्रेजन का मतलब विश्वासघात होता है, गद्दारी होता है, देशद्रोह होता है, आप जो कहना चाहें कहें। तो इसमें से जो आंसर है वो तो क्या हो गया, डी।
Sir D.
डी। फिकल का मतलब होता है चंचल। अब साथ साथ लिखते रहना, अगर अभी नहीं लिख रहे तो अभी समझ लेना, फिर आप उसे कर लेना। चंचल जैसे फिकल माइंडेड पर्सन, यानी कि चंचल दिमाग वाला, जिसका दिमाग ज्यादा कंसंट्रेट नहीं कर पाता, इधर उधर भटकता रहता है, वो फिकल माइंडेड होता है। फिकल का मतलब चंचल। गॉन्ट का मतलब होता है कमजोर।
Come.
कैडवरस का भी मतलब क्या होता है, कमजोर। तो गॉन्ट और गॉन्ट और कैडवरस दोनों का मतलब क्या होगा, कमजोर। तो मीनिंग के लेवल पर भी समझ लोगे तो भी बात बन जाएगी। यानी कि इनका मतलब वीक होता है बेटा। फिकल का मतलब चंचल, जो बहुत चंचल है, जो टिकता नहीं, that is called fickle. Abound का मतलब क्या है, भरमार, प्रचुर मात्रा में होना, राइट, यानी कि फील्ड टू सेटिस्फेक्शन, याद आया?
Yes sir.
तो अबाउंड का मतलब क्या, हैगार्ड है? नहीं, हैगार्ड का भी मतलब क्या है, कमजोर। हैगार्ड का भी मतलब क्या निकलेगा, कमजोर। तो गॉन्ट भी कमजोर है, कैडवरस भी कमजोर है। कैडवरस माने पीला भी होता है, रंग में पीला, कंडीशन में कमजोर। हैगार्ड माने भी कमजोर है और इमेशिएटेड माने भी कमजोर है भाई साहब, राइट। ये सारे वर्ड्स लिख लीजिएगा बेटा, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। जब नोट्स बनाओ, चाहे अब नहीं कर रहे तो दोबारा जब आप इस क्लास को देखो, जहां भी जो चीज लिखने से रह गई या दोबारा से शुरू से नोट बनाना तो स्टॉप कर करके उसको देख लेना है और बेहतरीन नोट्स बना लेना बेटा अपने। इमेशिएटेड का भी मतलब कमजोर है, इमेशिएटेड पढ़ा जाएगा, राइट, इमेशिएटेड। रेप्लीट इसका आंसर होगा, यस।
Yes sir.
अबाउंड का आंसर होगा रेप्लीट। अबाउंड का मतलब प्रचुर मात्रा में, रेप्लीट का भी मतलब फिल टू सेटिस्फेक्शन यानी कि पूरा भरा होना। और होरी का मतलब होता है सफेद बालों वाला बूढ़ा, सफेद बालों वाला बूढ़ा, सिर्फ बूढ़ा नहीं, सफेद बालों वाला बूढ़ा, सफेद बालों वाला वृद्ध या बूढ़ा, राइट।
सफेद.
सफेद बालों वाला जो बूढ़ा व्यक्ति, बुजुर्ग व्यक्ति है, जो old man with the white hair, that is called hoary, उसे हम होरी पढ़ते हैं। Is it clear?
Yes sir.
आगे चलते हैं। दो, दो ऑप्शंस के साथ हमने क्वेश्चन किए, अब तीसरे पर हम आ गए। डेस्टिट्यूशन है। डेस्टिट्यूशन माने बेसहारा होना, यानी कि अभाव होना, और अभाव किसको दिखाता है, गरीबी को।
Yes sir.
तो आंसर क्या होगा, पॉवर्टी होगा।
Yes sir.
आंसर पॉवर्टी होगा कि नहीं होगा बेटा?
Yes sir.
आंसर हो गया पॉवर्टी। डेस्टिट्यूशन, पॉवर्टी। एसिमिलेट माने कोई चीज सोखना अपने अंदर। एसिमिलेट का मतलब क्या है, सोखना।
सोखना.
जैसे मान लीजिए कि आपने पानी भरा हो तो वहां पे फॉर्म रख दी, फॉर्म ने सारा पानी क्या कर लिया, कर लिया, सूख लिया। जैसे घी है, देसी घी, राइट। बाजरे की रोटी को अगर देसी घी में डाल दोगे तो बाजरा क्या है, वो सारे के सारे घी को सोख लेता है अपने अंदर। यानी कि बाजरे की रोटी ने देसी घी को क्या कर लिया, एसिमिलेट कर लिया, राइट, यानी कि अपने अंदर सोख लेना।
ऐसी
जैसे घी है, उसमें अगर आप शक्कर डाल दोगे तो शक्कर क्या कर लेगी, एसिमिलेट कर लेगी घी को। बोलो बात समझ में आई?
Yes sir.
और एक्सयूड इसका उल्टा है, सेक्रेट का भी मतलब, इन दोनों का मतलब है टपकना।
कोई चीज टपकना या उससे निकलना, दैट इज कॉल्ड एक्स्यूड या सेक्रीट।
टपकना. Exude.
जैसे अगर छत में से पानी टपकने लगे तो वो क्या करेगा?
Exude.
एक्स्यूड। जैसे हम अगर देख रहे हैं कि भाई रात को मैंने स्कूटी ठीक छोड़ी थी पर सुबह उठ के देखा तो उसमें से तेल जो है वो निकला हुआ था, तो इसका मतलब तेल कहीं ना कहीं से क्या कर रहा है?
Exude.
तेल अगर हम देखें फर्श पर तेल गिरा हुआ था, यानी कि तेल क्या कर रहा है? एक्सयूड या सेक्रीट। इसका मतलब क्या है? टपक रहा है, निकल रहा है, बाहर आ रहा है। एसिमिलेट का एंटोनिम होता है। आउटलाइन का आंसर क्या हो जाएगा? कॉन्टूर, है ना? Outline of the foot, outline of the body, yes और नो?
Yes, sir.
तो कॉन्टूर माने आकृति हो गया। अब आगे विंडफॉल। विंडफॉल का मतलब है एकदम से भाग्य उदय हो जाना, यानी कि भाग्यशाली बनना। भाग्य उदय होना क्या है बेटा? भाग्य उदय समझते हो ना? एकदम से अच्छा भाग्य बन जाना, दैट इज कॉल्ड विंडफॉल, यानी कि जैकपॉट समझ सकते हो, टू गेट अ जैकपॉट। कोई जैकपॉट लग जाना वो विंडफॉल होता है बेटा, उसको आप विंडफॉल कह सकते हो, राइट। रेमेडी का मतलब क्या है? दवाई, उपचार, इलाज किसी चीज का, दैट इज कॉल्ड रेमेडी। अर का मतलब क्या है? गलती, किसी चीज की मिस्टेक को हम क्या कहते हैं? गलती करना क्या है? टू मेक मिस्टेक, गलती करना, ये क्या होता है? अर।
Uh,
कहते हैं ना टू अर इज ह्यूमन, यानी कि मनुष्य गलतियों का पुतला है।
yes.
तो चार वर्ड्स आपने किए बेटा, बोलो बात समझ में आई? और ध्यान पूरा बेटा, पूरा ध्यान होना चाहिए जब तक हम क्लास में एक सेकंड के लिए भी ध्यान इधर उधर नहीं जाना चाहिए।
Yes, sir.
मैंने कहा ये तपस्या है बेटा, यहाँ हम एंटरटेनमेंट के लिए तो कम से कम नहीं आते हैं, हम एनरिचमेंट के लिए आते हैं। तो सेशन पूरा एनरिचमेंट से भरा होना चाहिए और पूरा का पूरा ध्यान इस पर होना चाहिए कि सीखने को क्या मिल रहा है। Is it clear?
Yes, sir.
Next पर चलते हैं बेटा, let's move to the next word, bounty, right. Bounty आपके हिसाब से यहाँ पे कौन सा वर्ड है जो रिप्लेस कर सकता है? बाउंटी आंसर होगा गिफ्ट। बेशक मुझे कुछ नहीं पता, पर मुझे पता बाउंटी का आंसर गिफ्ट होगा। पढ़ा तो है, पढ़ा हुआ हमेशा काम आएगा बेटा। ब्लंडर का मतलब क्या है? गलती, मिस्टेक। अर जैसा ही वर्ड है, यस यस और नो।
Yes, sir.
भाई इसको मैं अर ही लिख देता हूं, इससे ऊपर किया है तो है, तो आपको याद रहेगा अर का भी मतलब मिस्टेक है, राइट। लूम का मतलब होता है धीरे धीरे समीप आना,
धीरे धीरे समीप आना।
धीरे धीरे नजदीक आना, यानी कि इसका मतलब है पास आना, टू कम क्लोज, नजदीक आना, यानी कि इसको लूम को हम कह सकते हैं कम क्लोज या क्लोजर कर लो, धीरे धीरे वो नजदीक और और नजदीक आता रहे, कम क्लोजर, ये इसका मतलब हो गया बेटा।
समीप आना। To come close. Come close.
ऑब्स्टिनेट का मतलब जिद्दी,
Tenacious.
राइट। टेनाशियस, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑब्स्टिनेट का मतलब जिद्दी, तो टेनाशियस आंसर हो गया। बेशक मुझे कुछ और नहीं समझ में आ रहा, पर अगर वर्ड पढ़ा है तो आंसर ये बेशक से नहीं, कुछ कहते हैं ऑप्शंस को स्ट्राइक आउट करो। क्यों भाई, मुझे अगर वर्ड मेरी वोकैबुलरी पावर अच्छी है तो मैं आंसर ऑटोमेटिकली जान जाऊंगा कि इसका मतलब टेनाशियस है, ऑब्स्टिनेट का मतलब। ड्वाइंडल का मतलब है धीरे धीरे कम हो जाना, ड्वाइंडल का मतलब डिक्रीज होता है बेटा, कोई चीज कम होना, कम होने को हम क्या कहते हैं? ड्वाइंडल। लीच का मतलब होता है बेटा दूसरे का खून पीने वाला। लीच का मतलब वैसे अगर हम देखें तो जोंक को हम कहते हैं क्या? लीच।
Leech.
जो जोंक होती है ना, जो खून पीती है, तो जो व्यक्ति दूसरे पर आश्रित होता है, बहुत ज्यादा आश्रित होता है दूसरों के कंधों पर, दूसरों के कंधों पर या दूसरों के भरोसे पर अपनी जिंदगी चलाने वाला व्यक्ति क्या होता है बेटा?
Yes, sir.
लीच होता है।
Leech.
उसके अपने अंदर कोई दम नहीं होता, वो दूसरों पर हमेशा आश्रित रहता है, उसको हम क्या कहते हैं? लीच।
Leech.
रिटोर्ट का मतलब होता है मुंह तोड़ जवाब देना। रिटोर्ट का मतलब क्या होता है बेटा?
मुंह तोड़ जवाब मुंह तोड़ जवाब
मुंह तोड़ जवाब देना, यानी कि सख्त लिहाजे में जवाब देना, मुंह तोड़ जवाब देना किसी चीज को, दैट इज कॉल्ड मुंह तोड़ जवाब देना, रिटोर्ट, मुंह तोड़ जवाब देना, retort.
मुंह तोड़
Our army retorts the Pakistani army, that is called retort, right. Next word है एक्सेंचुएट। बोलो,
Accentuate.
एक्सेंचुएट का मतलब है किसी चीज पर, बताओ इसमें से आंसर कौन सा होगा एक्सेंचुएट का? बाकी चाहे कुछ भी नहीं आता पर आपको पता है आंसर क्या होगा, स्ट्रेस, यानी कि किसी चीज पर सिंगल आउट करना, उसको इंपॉर्टेंट मानते हुए। कोर्ट और वू, कोर्ट का मतलब वैसे तो आप जानते हो कोर्ट का मतलब वो होता है जहां पर सुनवाई वगैरह होती है, केस वगैरह चलते हैं, पर कोर्ट एज अ वर्ब का मतलब होता है अट्रैक्ट करना, किसी को अट्रैक्ट तो समझते हो ना, किसी का ध्यान खींचना।
Yes sir.
तो वू का और कोर्ट का दोनों का मतलब क्या है? अट्रैक्ट करना, ध्यान खींचना। और एस्च्यू का मतलब होता है बेटा किसी चीज से बचाना या किसी चीज से अपने आप को रोकना, राइट। एस्च्यू का मतलब होता है, एस्च्यू का मतलब होता है किसी चीज से हटना या हटाना, हटाना, रिमूव करना, रोकना, दैट इज कॉल्ड एस्च्यू। अगला वर्ड है बेटा लेजिटिमेट। आंसर क्या होगा आपके हिसाब से?
Valid.
आंसर वैलिड होगा, right. Legitimate means what? Valid.
Valid.
अच्छा, बी में क्या आ गया? क्रैम्प्ड और कंफाइंड।
Confined.
बेटा सी और बी दोनों का मतलब है, क्रैम्प्ड का मतलब होता है मतलब एक तरीके से जिसमें जगह कम हो, जगह कम को हम क्या कह सकते हैं? तंग,
तंग।
तंग जगह या फिर सीमित जगह, किसी चीज को सीमित कर देना, दैट इज कॉल्ड क्रैम्प्ड या कंफाइंड।
सीमित जगह। पानी।
भाई होता है ना, जिसने क्राइम किया है उसको घूमने देते हैं या उसको क्रैम्प्ड या कंफाइंड कर देते हैं, उसको सीमित जगह देते हैं, समाज में नहीं घूमने देते उसको ताकि क्राइम को और बढ़ा सके। कंफाइंड का मतलब यही होता है किसी को जेल में डाल देना या फिर तंग जगह पर बंद कर देना, दैट्स कॉल्ड कंफाइंड। इमर्स का मतलब होता है पानी में बहा देना, जैसे अस्थियां क्या की जाती हैं?
पानी में बहा दे। पानी में बहा।
नहीं, पानी में नहीं बहाई जाती, इमर्स की जाती है, पानी में बहा देना, पानी में प्रवाह कर देना, दैट इज कॉल्ड इमर्स। जैसे इमर्स द एशेस बोला जाता है अस्थियों के प्रवाह को, इमर्स द एशेस। ऐश का मतलब राख। अब लास्ट के दो क्वेश्चंस बचे और साथ साथ बताते बताना बेटा कि किसके कितने नंबर आए। शाबाश। नोवा, विंडिकेट, जस्टिफाई आंसर होगा, राइट।
जस्टिफाई।
अब होवर का मतलब क्या होता है? मंडराना।
मंडराना।
भाई विंडिकेट का आंसर तो हो गया कौन सा? जस्टिफाई, है ना, अपने आप को। She welcome the opportunity to vindicate herself, है ना।
Yes sir.
आंसर सेंटेंस भी आपको याद होगा। होवर का मतलब होता है जैसे मॉस्किटोज वगैरह मंडराते हैं सर के ऊपर, तो जो मंडराना है उसको हम क्या कहते हैं? होवर।
Over.
टेपर का मतलब होता है धीरे धीरे कम हो जाना, और जो स्लैकन वर्ड है इसका मतलब है धीरे धीरे। टेपर समझते हो, जैसे घर है तो घर के आगे टेपर बना देते हैं, यस और नो।
Yes yes sir.
तो टेपर क्यों बता बनाया जाता है भाई? ऊंचाई छह फीट थी यहाँ पर, उसे धीरे धीरे कम करके गली में उतार दिया जाता है। तो ये क्या है? ये टेपर है ना। टेपर का मतलब होता है कम करना, किसी चीज को कम करना, यानी कि लेस बनाना उस चीज को, दैट्स कॉल्ड जैसे taper the hesitation, right, taper the poverty, taper the मतलब नेगेटिविटी।
कम करना, करना। Taper the hesitation.
इसका मतलब धीरे धीरे उसको पतला करना, धीरे धीरे कम करना। स्लैकन का भी मतलब यही है बेटा, धीरे धीरे कम करना। टेपर और स्लैकन माने धीरे धीरे कम करना। अगला वर्ड विवाशियस है, आंसर क्या होगा?
Lively.
जिंदा दिल, लाइवली।
Lively.
क्या पढ़ेंगे?
Lively.
लाइवली। विवाशियस का मतलब जिंदा दिल होता है। अच्छा भाई मुझे नहीं पता कि टार्डी, डायलेटरी, प्रॉम्प्ट क्या होता है, पर फिर भी आंसर क्या है? लाइवली हमें पता लग गया। टार्डी और डायलेटरी दोनों का मतलब होता है बेटा डिलेइंग, जिसमें बहुत ज्यादा देरी हो, आज नहीं कल, कल नहीं परसों, परसों नहीं उससे अगले दिन, ऐसे टार्डी, राइट।
Delay.
जैसे गवर्नमेंट का काम करने का तरीका हम कहते हैं भी टार्डी है, इसका मतलब जो चीज दो साल में हो सकती है वो उसके लिए पांच साल लग जाते हैं या दस साल लग जाते हैं, या कई बार तो दस साल में भी नहीं होता। दैट इज कॉल्ड टार्डी या डायलेटरी। प्रॉम्प्ट का मतलब क्या है? फास्ट,
Fast.
राइट। सो अपने आंसर्स जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि किस कैसा लगा आपको सेशन, ये भी जरूर बताइएगा, राइट। और लगातार मैं इन सेशंस के साथ कंटिन्यू रहूंगा। आज भी सौ डेढ़ सौ वर्ड्स हमने किए और इन सारे वर्ड्स की जिम्मेदारी आपकी, राइट। लगातार चीजों को रिवाइज करें, तब तक रिवाइज करें जब तक कि वो परमानेंट नहीं हो गए सेशंस। और कुछ बच्चों ने अपने मार्क्स बताने शुरू कर दिए, राइट। लगातार अपने मार्क्स को बताते रहे बेटा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, थैंक्स लॉट, धन्यवाद। Take care, stay blessed, stay creative, stay happy. Thank you, thanks a lot, take care, thank you.